Let's do question number 9th of exercise 8B data circles. Question number 9th is in the given figure, two tangents RQ and RP are drawn from an external point R. वो कह रहा है RQ और RP external point R से tangents draw की कही है. To the circle with center O. Circle पर जिसका center O है. If PRQ is equals to 120 degree. PRQ अगर ये वाला पूरा angle 120 degree का है. Then prove that. हमें क्या prove करना है? OR equals to PR plus RQ. ये prove करना है. तो कैसे करेंगे? चलिए देखते हैं. सबसे पहले जो जो दे रखा है वो वो लिख लेते हैं given. हमें given में क्या दे रखा है? कि RP और RQ दो tangents है. RP and RQ are the two tangents. Two tangents on the circle. Circle पर और क्या दे रखा है? हमें एक angle दे रखा है. Angle PRQ and angle PRQ हमें दे रखा है 120 degree का. और हमें क्या प्रूफ करना है? To prove, हमें प्रूफ करना है OR equals to PR plus RQ. ये प्रूफ करना है. तो कैसे करेंगे? देखिए, देखिए हम construction करेंगे. क्या construction? कि OP और OQ को join कर देंगे. क्यों? क्योंकि अगर हम ये दो triangles निकाल लेते हैं, तो हमें क्या पता चल जाएगा? कि OR जो है, वो PR plus RQ. क्योंकि equal है कि नहीं है, concurrency के थ्रूफ कर सकते हैं. तो हमने construction क्या की? OP और OQ को join कर दिया. अब प्रूफ कैसे करेंगे? अब देखिए, ये दो triangles बन गए हैं. तो इन दोनों triangles को ले लेने हैं. इन ट्राइंगल, OPR and ट्राइंगल OQR. तो अगर मैं concurrency से ये दोनों equal कर दूँ, तो मैं कह सकते हूँ CP, CTC के according कि ये angle इस angle की equal है. और अगर मैं ये angle इस angle की equal पता कर देलती हूँ, तो हमें पता चल जाएगा OR bisect कर रहा है इस है. तो अब इस triangle और इस triangle में अगर देखें, OP और OQ क्या है, radius है, OP is equals to OQ, why both of them are the radii of the circle. Radia है circle के, और क्या proof कर सकते हैं, अब देखें, हमें पता है, RP और RQ, tangents हैं, और हमें पता, external point से tangents क्या होती हैं, equal होती हैं, तो RP is equals to RQ, tangent हैं, कहां से, from external point R, external point R से tangent है, और क्या proof कर सकते हूं, देखें, OR दोनों में common है, दोनों triangles के लिए common है, तो हमने कहा, OR equals to OR, common, तो तीन चीज़ प्रूफ होते ही, हमारे triangles क्या हो गए, concurrent हो गए, triangle O, Q, R, देखें, मैंने ऐसा Q किया, इसको concurrent क्यों प्रूफ किया, क्योंकि हमें ये पूरा angle दे रखा है, अब ये नहीं पता है, आधा angle इसकी equal है की नहीं है, ये bisect कर रही है की नहीं कर रही है, तो हमने क् ये concurrent proof कर लेंगे उसके लिए, तो हमने यहाँ concurrent proof कर लिया, तो कौन सी concurrency लगी, SSS concurrency, और SSS concurrency लगने के बाद, concurrent proof होने के बाद, हम कह सकते हैं, angle P, R, O, Q, R, O की equal है, angle P, R, O, is equals to angle Q, R, O, by C, P, C, T, right, C, P, C, T से ये angle, ये angle इस angle के equal निकल लिया है, अब देखिए, अब हमें क्या दे रखा है, अब हमें P, R, Q, पूरा angle दे रखा है, ये रखा है, ये रखा है, ये रखा है, तो एंगल P, R, Q हमें दे रखा है, 120 degree, अब 120 degree दे रखा है, तो हम इसको क्या लिख सकते है, P, R, Q को क्या लिख सकते है, देखिए, P, R, O, plus Q, R, O, लिख सकते है, तो एंगल P, R, O, plus एंगल Q, R, O, equals to 120 degree, ये कैसे आया, देखिए, इसको P, R, O, और Q, R, O, लिख लिख लिया, P, R, Q, को, राइट, अब हमने P, R, O, और Q, R, O, को, क्या पूफ किया था, इक्वल पूफ किया था, तो मैं Q, R, O, की लिख सकते है, तो, P, R, O, plus, एंगल P, R, O, equals to 120 degree, क्यों, because, एंगल Q, R, O, को, हमने अभी अभी, एंगल P, R, O, के इक्वल पूफ किया था, तो ये कितना आ गया, ट्वाइस ऑफ एंगल P, R, O, कितना आ गया हमारा, 120 degree, और एंगल P, R, O, कितना आ गया, that is, 120 upon 2, 60 degree का आ गया, अब, अगर आप देखें, ये भी एंगल 60 degree का आ गया, और ये भी एंगल 60 degree का आ गया, अब हमें क्या इक्वल पूफ करना है, और को, P, R, और, R, Q के, एडिशन के इक्वल पूफ करना है, कि हाइपॉटन यूज़ जो है, तो कैसे करेंगे, देखिए, अब हमें पता है, O, P क्या होती है, पर्पेंडिकुलर होती है, और हमें थीटा कितना दे रखा है, 60 degree दे रखा है, तो, as, O, P is perpendicular to R, P, and, here, angle, P, R, O, is 60 degree angle दे रखा है, तो हम कौन सा टिक्नोमेट्रिक फॉर्मला लगा सकते हैं, देखिए, थीटा ये है, हमें, P, R चाहिए, और, O, R चाहिए, तो, hypotenuse और base हो गया, राइट, तो base और hypotenuse किस में आता है, देखिए, पंडित बदरी प्रसाद हर हर बोले, ये देखिए, ये cause में आता है, base upon hypotenuse, मैं already सारी book पोस्ट कर चुकी हूँ, तो please, आप सारी चीजे देखिएगा, अगर आपको कहीं पे भी कोई problem है, उस particular chapter में ज on math.in पे जाकर देख सकते हैं, तो ये आ गया, cos 60 degree is equals to, base, base क्या है हमारा, देखिए, pr है, तो pr upon, hypotenuse क्या है, or, or, ये आ गया, of course, 60 degree की 1 upon 2 value होती है, देखिए, मैंने आपको technometric की table बहुत अच्छे से समझाई हुई है, याद करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार उसको देख लीजे, आपको automatically learn हो जाएगी, please, उसको देखना ना भूले, is equals to pr upon or, right, तो or कितना आ गया, or equals to twice of pr, तो or को क्या लिख सकते हैं, or आया हमारा twice of pr, तो or को हम pr प्लस pr भी लिख सकते हैं, right, अब or को हमने pr as it is लिखा, और दूसरे वाले pr कीजेगे, हमने क्या लिख दिया, rq, क्योंकि हमें पता है, tangents क्या होती है, equal होती है, तो हमने लिख दिया यहाँ पे rq, क्यों, क्योंकि हमें पता है, pr कहें, या rp कहें, बात एक है, किसकी equal है, rq के, right, और हमें यही प्रूफ करना था, or equals to pr plus rq, और यही हमने प्रूफ कर दिया, देखिए, फिर से समझा रही हूँ, हमने ऐसा क्यों किया, देखिए, हमें or equals to pr plus rq चाहिए था, उसके लिए हमें सिर्फ यह angle और यह बता रखा था, कि यह हमारी जो tangents है, वो equal होती हमें, यह पता है, right, तो हमने क्या किया है, इसको concurrent proof कर देंगे, जिससे कि हम यह पता लगा सके हैं, कि or क्या है, bisect कर रहा है, इस angle को, और bisect करते ही, हमें पता है, कि हमारा कोई न कोई, टिग्नोमेट्रिक formula फिट हो जाएगा, जिससे हम hypotenuse और base को लेके उसको यह proof कर सकते हैं, तो वही हमने किया, तो चलिए करते हैं अपना next question,